हूँ 2022 बलीनों के टॉप एंड मॉडल अलफा का तो सबसे पहले आप यह देख सकते हैं कार की फ्रेंट प्रोफाइल फ्रेंट प्रोफाइल में ग्रिल के बारे में बात करूँ तो all new ग्रिल मिलेगा अब आपको और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्यामरा क्योंकि 360 डिगरी क्यामरा का फीचर मिलता है तो नया ग्रिल डिजाइन देख सकते हैं आप ग्रिल के लूवर पोर्शन में क्रोम की स्लेटिंग मिलेगी नीचे आप देख सकते हैं एर डैम हैड लैम्स के बारे मैं बात करूँ तो आप यह देख सकते हैं नियू हैड लैम्स असेम्बली यह हैं DRLs यानि के Day Time Running Lights प्रोजेक्टर हैड लैम्स मिलते हैं आपको फॉग लैम्स के बारे मैं बात करूँ तो LED फॉग लैम्स मिलते हैं टॉप अस्था लाइन वेरियंट में वाइट इल्यूमिनेटिट फॉग लैम्स हैं यह तो यह तो बात हुई फ्रेंट प्रोफाइल के बारे में चलिए मैं आपको एक बार कार की साइट प्रोफाइल भी दिखा देता हूँ तो आप यह देख सकते हैं कार की साइट प्रोफाइल साइट प्रोफाइल में टॉप वेरियंट में आपको 16 इंचिस के alloy wheel मिलते हैं, machine cut dual tone, wheel profile आप देख सकते हैं, 195 x 55 R16, next आप देख सकते हैं, electrically adjustable और foldable ORVM, यहापर आपको camera मिल जाएगा, B-pillar blacked out दिया गया है, window frame पे chrome की lining, door handles chrome की मिलेंगे आपको, request button sensor, चलिए बात कर लेते हैं अब rare profile के बारे में, तो आपके देख सकते हैं, बलीनों की rare profile, उपर high mounted brake lights, rear windshield में wiper washer defogger, यह हैं all new tail lamps, splitted tail lamps मिलते हैं, और boot gate पे, बलीनों का signature chrome design, यहाँ पर आपको camera मिल जाएगा, रेयर bumper के बारे में बात करूँ, तो आप यह देख सकते हैं, रेयर bumper design, parking sensors, यह आप देख सकते हैं, boot space, उपर parcel tray मिल जाएगी, रेयर passenger seats को आप 60-40 ratio में split and fold कर सकते हैं, चलिए interior's के बारे में बात कर लिते हैं, तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं, driver side door, यहाँ पर भी blue tone दी गई है, door armrest पर padding, और यह आप देख सकते हैं, ORVM को control करने के लिए बटन, electrically adjustable और foldable ORVM से हैं, car को lock unlock करने का, driver side, power window, auto up, auto down feature के साथ मिलेगी, नीचे door pockets, और यह आप देख सकते हैं, front dashboard view, यहाँ पर भी आपको light मिलती है, driver and co driver seat के बारे में बात करूँ, तो adjustable headrest मिलते हैं, और यह आप देख सकते हैं, seat up all street, यहाँ पर आपको काफी सारे button controls मिलेंगे, जिनके बारे में detail में बात करेंगे, इंटीरियर्स में, तो चलिए अंदर चलते हैं, इंटीरियर्स के बारे में बात कर लेते हैं, detail में एक बार, तो सबसे पहले तो अब यह मा गए हैं, car के अंदर, और आप देख सकते हैं, front dashboard view, driver seat से, key के बारे में बात करूँ, तो आप यह देख सकते हैं, key fob, वही, same key fob दी गई है, चलिए मैं आपको ignition on करके दिखा देता हूँ, एक बार, तो जैसे ही आप ignition on करते हैं, कुछ इस तरह का interface आता है, instrument cluster और infotainment system का, तो जब गाड़ी start होती है, तो 360 degree camera का feature मिलता है, तो पूरे interface शो हो जाता है, infotainment screen पे, तो यह नए infotainment system है, जिसके बारे में अभी थोड़ी देर में बात करूँगा, सबसे पहले तो आप देख सकते हैं, front dashboard view, steering wheel पे आपके, काफी सारे button controls मिल जाएंगे, volume up, down, mode, mute के, right hand side आपको cruise control का feature मिलेगा, यहाँ पर आपको call, cut and receive, और voice command के control मिलेंगे, और जैसे ही आप car का on करेंगे, तो आपका head up display, pop up हो जाती है, तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर information शो हो जाती है, head up display पे, hud के button को आप जब press करते जाएंगे, तो यहाँ की information change होती जाएगी, जब देख सकते हैं, information change होती जाएगी, head up display की, अगर आप information की position भी change करना चाते हैं, तो position भी आप change कर सकते हैं, brightness को भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर कोई door open होगा, तो उसकी भी information शो हो जाएगी, मैं आपको एगवर दिखाता हूँ, कैसे control करना है आपने, यह button है, HUD का, तो जैसे ही आप, HUD के button को press करते जाएगे, यहाँ की information change होती जाती है, और इस तरह से position उपर नीचे होती है, आप अगर देख पाएं तो, तो पूरा जो dashboard का view है, वो कुछ इस तरह का आता है, यह आप देख सकते हैं, front dashboard, infotainment system के बारे में बात करूँ, तो यह नएा infotainment system है, यहाँ पर आपको सारी information मिल जाती है, जैसे की average कितना है गाड़ी का, वो यहाँ पर शो हो जाएगा, fuel economy, average speed, गाड़ी के information, यह आप setting वगएरा कुछ करना चाहते हैं, तो setting कर सकते हैं, वोल्यूम कम जादा, settings यहाँ पर भी आपको कुछ मिल जाती है, music की, काड़ी की, तो यह सारी information जो है, यहाँ पर शो हो जाती ही, infotainment screen पर, नीचे आपको यह इसी events मिल जाएंगे, और यह आप दिख सकते हैं, automatic climate control unit, नीचे 12 volt का accessory socket, USB port, दो cup holders, और यह 5-speed manual transmission gear lever है, driver side armrest मिल जाएगा आपको, utility space के साथ, और यह है complete, core driver side dashboard view, all new dashboard design दिया गया है, glove box में click-clack space है, core driver side sunshade पर vanity mirror मिल जाएगा, lights के साथ, center cabin lights, auto day night IRVM, driver side sunshade पर भी vanity mirror मिल जाएगा, lights के साथ, और total 6 airbags है, तो आप यह देख सकते हैं, airbag यहाँ पर मिल जाएगे, आपको side और curtain airbags, तो यह तो बात हुई, front dashboard के बारे में, चलिए front dashboard से निकल कर, एक बार मैं आपको rare passenger cabin दिखा देता हूँ, यह आप देख सकते हैं, rear passenger side door, यहाँ पर भी blue tone दी गई है, और यह soft touch leather material है, यहाँ पर भी आपको padding मिल जाएगी, नीचे door pockets, और यह है rear passenger cabin, adjustable headrest मिलते हैं, तो कुछ इस तरह का, look आता है front dashboard का, rear passenger cabin से, आपको एक बार engine specs बता देता हूँ, यह आप देख सकते हैं, new 1.2 liter dual jet K12 engine, जो 90 horsepower जनरेट करेगा, और 113 newton meters का, जो 90 अनरे देखानिया सकते हैं, धी, SY兵े को एक अपको इस लुदेगा का, झाल झाल